शुरू करें? स्टार्ट। यस।
कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। <laughs> दुख में दुख में सुख का अनुभव।
Hello guys, welcome back to my channel. So आज हम कर रहे हैं एक bridal makeup look और हमने इंस्पिरेशन जो ली है वो Bengali bride से ली है। तो रेड ब्राइड होने वाली है वो भी साड़ी में, बट हम वो बंगाली बिंदीज़ नहीं करेंगे because वो प्रोडक्ट हम पे नहीं है, तो जो है हम उससे करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले यूज़ किया है फेस मिस्ट, जास्मिन मिस्ट है ये लव अर्थ का। ये मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है। ये इंस्टेंट हाइड्रेशन और फ्रेशनेस मिलती है इसको यूज़ करने से, तो आप इसको यूज़ करके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये इस ब्रांड का। इसके बाद यहाँ पे मैं फ़ैन यूज़ कर रही हूँ उसको ड्राई करने के लिए, और उसको ड्राई करने के बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे हाइड्रेशन के लिए। अंडर आई थोड़ी ड्राइनेस होती है तो बेस फटने लगता है उस एरिया से, तो हम अच्छे से हाइड्रेट करेंगे। और हाइड्रेशन के लिए मैंने एम कैफ़ीन की अंडर आई क्रीम यूज़ की है। ये क्रीम आप तभी यूज़ करें अगर आपको कैफ़ीन वगैरह से एलर्जी नहीं है तो। सो, इसको यूज़ करने के बाद मैंने यूज़ किया है सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र। ये बेस्ट मॉइस्चराइज़र है, बहुत ही इंस्टेंट हाइड्रेशन मिल जाती है और थोड़ी सी क्वांटिटी इनफ होती है, तो इसको मैं यूज़ करूँगी। और यहाँ पे मैंने स्प्रेड कर दिया इसको ब्रश की हेल्प से। मॉइस्चराइज़र मॉइस्चराइज़ करने में कंजूसी नहीं करनी है because अगर हम स्किन हमारी हाइड्रेट रहेगी तो हमारा Makeup अच्छा होगा। सो, हमें वेदर के अकॉर्डिंगली हाइड्रेशन देनी है स्किन को। इसके बाद यहाँ पे लेंसेज लगा रही हूँ। यहाँ पे ये जो मेरी ब्राइड हैं ये पहली बार लेंस यूज़ कर रहे हैं, तो हमने तो हमें बहुत ही पेशेंस के साथ और कामली करना है because वो स्कैर्ड हैं, तो हमें और डराना नहीं है ज़बरदस्ती करके। बहुत ही आराम से प्यार से मना के मैंने ये इन्हें इंस्टेंटली लगाया है because वो ब्लिंक करते हैं लोग, जो फर्स्ट टाइम लगाते हैं उनके साथ ये प्रॉब्लम आती ही है। तो ये यहाँ पे एप्लीकेशन हो गई और ये सेटल हो गए। इसके सेटल होने के बाद, लेंसेज के सेटल होने के बाद ही मैं Makeup स्टार्ट करती हूँ। तो इसके बाद हम Makeup स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे प्राइमर से हमारा Makeup स्टार्ट होता है, तो मैं लैक्मे का ब्लर प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, पोर प्राइमर। मैंने ये प्राइमर इसलिए यूज़ किया है because जो भी एक्स्ट्रा शाइन है, ऑयलीनेस है फेस पे, ये उसको ब्लर आउट कर देगा, पोर्स को कवर अप कर देगा, इसलिए मैंने ये प्रोडक्ट यूज़ किया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने Concealer यूज़ किया है फॉरएवर फिफ्टी टू का आईलिड के लिए, because इस पर हम अच्छे से आई Makeup कर पाएंगे because ये क्रीज नहीं होता है ज़्यादा।
सो इसको ब्लेंड करने के बाद यहाँ पे हम आई Makeup स्टार्ट करेंगे। आई Makeup के लिए मैंने यहाँ पे आई आई बेस को सेट जो किया है वो है Makeup स्टूडियो का पाउडर, और इसके बाद जो पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ वो है पिगमेंट कलर्स की। आपको ये हॉक Makeup पे मिल जाएगी, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और ये पैलेट इनफ है किसी भी Makeup लुक को क्रिएट करने के लिए। आप इसे ब्राइडल कर सकते हैं, रेगुलर Makeup के लिए यूज़ कर सकते हैं। और फोर फिफ्टी समथिंग की ये पैलेट है और इसके पिगमेंट्स भी अमेजिंग हैं। सो यहाँ पे मैं एक न्यूट्रल ब्राउन कलर से जो उसी पैलेट में है आईलेट्स, ब्राउ बोन को और आईलेट्स को कवर कर लूँगी। इसके बाद एक छोटे शार्प ब्रश की हेल्प से हम क्रीज लाइन को ड्रॉ करेंगे। क्रीज लाइन के लिए मैंने थोड़ा डार्कर ब्राउन लिया है जिससे डेप्थ मिलेगी आईज़ को और आईज़ थोड़े से पॉपी और बड़े लगेंगे। सो मेक श्योर कि आप सारे कलर्स को अच्छे से ब्लेंड करें, सब एक दूसरे के साथ दिखें, कुछ भी ऐसे अलग अलग ना लगे कि ये अलग लगाया है ये अलग लगाया है। तो ब्लेंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने वही किया है, कलर्स की एप्लीकेशन अलग अलग ब्रशेस से की है, ब्लेंड उन्हें अलग अलग ब्रशेस के साथ करने की कोशिश की है। इनर कॉर्नर्स में मैं छोटा ब्रश यूज़ कर रही हूँ क्योंकि बड़े से फिर वो हर जगह फैलेगा। तो ब्रशेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है आई Makeup में, उसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए कि हम एक ही ब्रश से कर लेंगे इतना इनफ होता है उतना होता है, नहीं। अगर आप Professional Makeup कर रहे हैं तो आप पे टूल्स भी होने ज़रूरी हैं। सो आई Makeup को ब्लेंड करने के बाद एक शिमर लिया है मैंने शैम्पेन कलर का, उसको आई बॉल्स पे एप्लीकेशन करके स्मज कर दिया है। यहाँ पे मैं लाइनर लगा रही हूँ बिकॉज़ जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया बंगाली ब्राइड्स का जो है बहुत थिक लाइनर यूज़ होता है उनके लुक में, तो मैंने वही कोशिश की है। फिर भी मैं उतना थिक नहीं कर पाई बिकॉज़ मैं लाइनर पर्सन ही नहीं हूँ, मुझे लाइनर्स पर्सनली इतने पसंद नहीं है, तो मेरी एप्लीकेशन भी उसी हिसाब से हुई है, बहुत ही मिनिमम सी। सो, यहाँ पे लाइनर हम यूज़ कर रहे हैं इंग्लॉट का सेवेंटी सेवन नंबर और आईलाइनर ब्रश है प्रो आर्ट का। सो, हम यहाँ पे इसको बहुत ही लाइट हैंड से यूज़ करेंगे बिकॉज़ ब्रश बड़ा है और बहुत थिन एप्लीकेशन से स्टार्ट करेंगे और थिक करेंगे आई बॉल के इस साइड के एरिया से, ताकि लाइनर के अगर कोई हमारा इधर उधर होता है तो हम उसको हैंडल कर पाएँ। अगर हम स्टार्टिंग से ही थिक कर देंगे तो वो बिगड़ता ही है और फिर बहुत मेस क्रिएट होता है। और यहाँ पे ये मैम दोबारा कॉल पे जा चुकी हैं और ये पूरा टाइम चलेगा। सो मेक श्योर आपके क्लाइंट्स आपके साथ ऐसे बिहेव ना करें। I am just kidding, she is not my client. So अब हम करेंगे under eye cover, base makeup कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं Makeup स्टूडियो का पैलेट यूज़ कर रही हूँ और पैक का ब्रश, Concealer ब्रश है ये। सो इसकी हेल्प से बहुत ईजी हो जाता है एप्लीकेशन करना इस प्रोडक्ट की। सो हम एक डार्कर कलर लगाएंगे इनकी स्किन से, दो या तीन शेड डार्कर, बट ये मुझे इतना डार्क नहीं लग रहा था तो, तो मैंने थोड़ा सा रेड करेक्टर भी यूज़ किया था उसी में मिक्स करके। इसके बाद हम फाउंडेशन की एप्लीकेशन कर देंगे। फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ फॉरएवर फिफ्टी टू का, उसमें मैंने थोड़ा सा डार्कर फाउंडेशन मिलाया है लॉरियल का ट्रू मैच।
सो ट्रू मैच नहीं है, इनफॉलेबल है। सो, इसको मिक्स करके यहाँ पे एप्लीकेशन की है। और जो मैंने फॉरएवर फिफ्टी टू का यूज़ किया है वो शेड है फ्रेंच टोस्ट। सो इसकी एप्लीकेशन कर देंगे। और मैंने दो लेयर्स दिए हैं because bridal makeup है, थोड़ा सा हैवी होता है वो, क्योंकि पूरी रात चलाना होता है। हम अच्छे से सेटल करेंगे। ये ऑप्शनल है लेयर देना, पूरी रात वैसे भी चलता है Makeup, बट अगर कुछ ब्राइड्स को थोड़ा सा हैवी लुक चाहिए होता है तो बंगाली ब्राइड्स का मोस्टली थोड़ा सा डार्क Makeup होता है और हैवी बेस होता है। सो हम ट्राई कर रहे थे कॉपी करने का, बट हमने किया फिर भी अपने स्टाइल में। सो यहाँ पे एप्लीकेशन कर दी है हाइलाइटर की, IMAGIC का हाइलाइटर मैंने यूज़ किया है। इसके बाद हम थोड़े से कर्ल्स कर देंगे बिकॉज़ आलिया भट्ट के हेयर इन्हें पसंद थे, तो हमने वही लुक देने की कोशिश की ओपन हेयर के साथ। सो स्ट्रेटनर से मैंने बाउंसी कर्ल्स किए हैं, उनको खोल के साथ में मर्ज किया और यहाँ पे वो हेयर स्टाइल हो गया। सो ये बहुत ही ईजी है, अगर आपको स्ट्रेटनर से कर्ल्स करने आते हैं या आप 25 नंबर का आइकॉनिक का टोंग भी यूज़ कर सकते हैं इस लुक के लिए, बिकॉज़ वो इजी और अच्छे वेव्स देगा। सो, यहाँ पे इनकी शक्ल इतनी बुरी क्यों बनाई हुई है इन्होंने मुझे नहीं पता, बट ठीक है, हम कोशिश कर रहे थे लुक को कंटिन्यू करने की। तो हेयर कर लिए हमने एक साइड के, अब सेकंड साइड आ जाएंगे राइट साइड पे। सो सेम ही हम आउट कर्ल्स करेंगे दोनों साइड पे, कान के पीछे जाएंगे कर्ल्स, हम फेस की तरफ नहीं करेंगे। फेस की तरफ करेंगे तो वो लुक नहीं आएगा, तो हमें पीछे की तरफ लेने हैं जो फेस से पीछे जाएँ, इनको कहते हैं आउट कर्ल्स। हेयर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ आइकॉनिक का स्ट्रेटनर, प्लैटिनम शाइन स्ट्रेटनर है ये। इसका लिंक आपको नायका वगैरह पे मिल जाएगा और इनके अपने इंस्टा पेज पे आपको इनकी वेबसाइट मिल जाएगी। सो, अभी ये सबसे अच्छा स्ट्रेटनर है इंडिया में अवेलेबल जितने भी हैं उनमें से। सो, यहाँ पे हम छोटे छोटे लेयर्स लेके करेंगे ताकि हमें उतने ही बाउंसी और अच्छे कर्ल्स मिलें। सो, बहुत टाइट कर्ल्स नहीं करने, हमें लूज रखना है उन्हें बिकॉज़ हमें उन्हें खोलना होगा। सो, कर्ल्स की डायरेक्शन आप देख सकते हैं पीछे की तरफ है, फेस से दूर जाएं ताकि फेस पे ना आए कर्ल्स, तो हमें उस डायरेक्शन में करने हैं। सो, यहाँ पे ऑलमोस्ट डन हो गया है, बैक रह गया है, हम उसको भी फटाफट कर देंगे। सो, यहाँ पे कर्ल्स ऑलमोस्ट डन हो चुके हैं। अब इनको हम कंप्लीट करने के बाद कोम की हेल्प से कंबाइन करेंगे और वो ओपन होते जाएंगे। फिर उस स्टेज पे हम इनको स्प्रे करेंगे ताकि अच्छा उसी लुक में रहे। हमें वेव्स चाहिए, कर्ल्स नहीं चाहिए, तो हमें इसलिए इन्हें खोलना होगा। सो, यहाँ पे ये है फाइनल लुक। यहाँ पे हमने इसे टीम अप किया है टेम्पल ज्वेलरी के साथ और रेड एंड वाइट चूड़ी जो बंगाली ब्राइड्स यूज़ करती हैं।
और red saree of course. So final look आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में बताना और like share comment and subscribe to my channel. और ये था फाइनल लुक दुपट्टे के साथ। सो, यहाँ पे मेरी ब्राइड बहुत ही खुश थी वो अपने लुक के साथ और हम भी। So please like share comment and subscribe to my channel. और ऐसे ही कुछ और videos के लिए आप इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। NITIKA GUPTA अंडरस्कोर मुआ के नाम से मेरा हैंडल है। So do follow and like share comment. Thank you.